हलो फ्रेंड्स तो आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पे और जैसा कि आप सभी देख रहे हैं आज मैंने मेथी मटर और मलाई की सब्जी बनाई है और सब्जी वाके में बहुत टेस्टी बनी थी और जो बच्छे मेथी वेगरा नहीं खाते हैं उनको भी ये सब्जी बहुत पसंद आती है तो चलिए बनाते हैं फटा फट और इस सब्जी को बनाने में बहुत जादा जंजट भी नहीं है बस थोड़ी सी सामगरी से बन के त्यार हो जाती है तो यहां मैंने एक कटोरी जितने मेथी को दो करके कट कर लिया है बारिक यहां फ्रेश मटर को यूज कर ही हूं मैं और यह काफी मिठी है और एक से डेड़ कटोरी जितनी दही दही भी बहुत साथा खटी वाली नहीं लेनी है और यह काजू को मैंने भिगो करके रख दिया था तो पंदरा से बीस काजू बहुत होते हैं और यह काफी सॉफ्ट हो गया है काजू और यहां पे सिर कुझ नी जूत जाएक लगदे 9 मोग चुर्ण निलता है तो में और है कि घरता पिंग के सबसे पहले इसको एन्दर मैं अद्रक और लसन को डाल दिया इनको जादा भूनना नहीं है क्योंकि मैं वाइट ग्रेवी बना रही हूँ तो बस साथ के साथ मैंने देखिए प्याज को भी आड़ कर दिया और प्याज को आड़ करने के बाद ही बस इसको थोड़ा सा चला लेना है इसको भी हमें ब्राउन नहीं होने देना है इसलिए मैं इसके उपर सबसे पहले तो न पिल्कुल नहीं होने देना है अगर प्याज ब्राउन हो जाएंगे ना तो फिर हमारी ग्रेवी का जो कलर है वो डार्क आएगा इसलिए बस इसको हमें चलाते हुए थोड़ा सा मिक्स कर लेना है और फिर उसके बाद यहां पर मैंने डिर्ड कटोरी जितने दही का यूज क है कि जो हमारे काजू है ना वो भी अच्छे से सौफ्ट हो जाए और पकते पकते ना इसका जो यह सारा पानी है वो बिल्कुल सूख जाएगा और इस तरीके से जब ऑईल रिलीज होने लग जाएगा ना फिर हम ग्यास को बंद कर देंगे और जो यह प्याज है इसको अच च्छोटा सा पीस बटर का और बटर से टेस्ट थोड़ा अच्छा आता है नहीं तो आप ऑईल वगरा भी यूज कर सकते हैं और यहां जो यह सारी मेथी थी ना मेथी को मैंने इसके अंदर डाल दिया है और इसको थोड़ा सा चला लेना है और चलाने के बाद जब थोड़ इससे आपको मेरे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते जाए और वीडियो को प्लीज लाइक भी कर देना यहां पे ना मैंने चार पाच मिर्चो में इस तरीके से सेंटर में कट लगा करके इसको इसमें आड़ कर दिया है अगर हम मिर्चो को ग्रेवी में बिल्कुल दरदरा नहीं रहना चाहिए बिल्कुल स्मूध और यह आप देख सकते हैं बिल्कुल स्मूध हो गया है तो अब मैंना इसको कढ़ाई में चान करके फिर आप लोगों को दिखाती हूँ तो यह देखिए फ्रेंट्स मैंने इसको एक बार वैसे स्मूध था लेकिन मैंने फिर से चन्नी में और छान लिया जिसे यह बिल्कुल ही सॉफ्ट जैसे हमें जो रेस्टरंट में ग्रेवी मिलती है ना उसके अंदर बिल्कुल भी दरदरा नहीं होता है यह बिल्कुल वै मीफी बड़ा राओ तो फिर हम पकाई हूई मेथी और मतर है ना इसको अड़ कर देंगे और फिर इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे दोает यह को पंच साथ मिनट के लिए हम इसको पकने के लिए ढग करके छोड़ देंगे जब तक हमारी जो ये मतलब मेथी और मटर है वो इसके अंदर ग्रेवी के अंदर अच्छे से मिक्स हो जाए अब पता नहीं इसका नाम मेथी मटर मलाई क्यों है मतलब मलाई का तो हमने कहीं यूज भी नहीं किया है लेकिन फिर भी मेथी मटर मलाई तो चलिए अब यहां ना मैं फ्रेंट्स इसके लिए एक मसाला बनाऊंगी आपने देखा होगा कि हमने कोई भी मसाला इस मतलब ग्रेवी के अंदर नहीं आड़ किया है तो यहां मैंने नमक ले लिया एक चमच उसमें जीरा, काली मेर्च और एक चमच साबुत धनिया ले लिया है और फिर इनको अच्छे से ना हमें भुन लेना है, भुनने से जो मसाले है ना उनका फ्लेवर थोड़ा और ज़्यादा उभर जाता है और फिर इसको दरदरा सा कूट लेना है, आप देख सकते हैं यह, अब सेम पैन में ना मैं एक तड़का त्यार कर रही हूँ इसके लिए ना मैंने एक चममच घी, देसी घी यूज किया है, आप फिर रिफाइंड में भी इसकाम को कर सकते हैं तो यहां जब घी अच्छे से पिघल जाएगा, तो उसके अंदर मैं आड करूंगी 5-7 काजू, ज़्यादा नहीं लेना है, बस थोड़े से, और फिर दो छोटी लाइची को कूट करके, और 2-3 लॉंग को कूट लिया है मैंने इससे हमारे जो घी है उसमें अच्छा सा फ्लेवर आ जाएगा, और इसको बस हमें चलाते रहना है, जिससे की काजू बिल्कुल रड़ना हो जाए, और फिर थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च मैंने अड़ कर दिया है इसमें, और फिर चलिए जादू दिखाती हूँ, कैसा दिखाई देता है, तो जो मैंने मसाला बनाया था ना, उसको सबजी के उपर मैंने इस तरीके से छिड़क लिया है, इससे हमारे सबजी के अंदर किसी भी मसाले की कमी नहीं महसूस होगी, और आप लोगों ने होटल वगरा में देखा होगा ना, सबजी के उपर इस तरीके और मेथी बिल्कुल नहीं पसंद है लेकिन उसको ये वाली सबजी बहुत पसंद है तो आप लोग भी एक बार इसको जरूर ट्राइ कर सकते हैं अपने बच्चों को जिनको मेथी वेगरा नहीं पसंद है और इसमेथी पता है बिल्कुल कड़वी भी नहीं लगती है पता भी नहीं चलता कि आपने मेथी डाल रखा है तो एक बार उनको बिना दिखाए बिना बताए इस तरीके से मेथी बना करके देखिए और जरूर उनको पसंद आएगी और अगर आप लोगों को फ्रेंड्स मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज इसको लाइक कर दीजेगा वीडियो को और अपने फ्रेंड्स वगरा के साथ भी जरूर शियर करिएगा और इसी तरीके से चानल पर आते रहेए हमें भी सपोर्ट करते रहेए आप लोगों क है रही हम लाइक कर दीजेगा थैंक यू फर वाचिंग